कंट्रोल हो रहे हैं कर रहे हैं कंट्रोल में हैं सभी कंट्रोल में है उत्रपदेश के जनपद बहराईच के महसी छेतर में 13 अक्टूबर को दुरगाप मूर्ती बिसर्जन के दुरान हुई हिंसा में रहुआ मनसूर गाउन निवासी 24 वर्षी रामकुपाल मिस्रा की हत्या कर दी गई थी वारदात में सामिल अब्दुलहमीद वसमीर और उसके दोनों बेटे सर्फराज उर्फरिंकू उर्फ सल्मान वफहीम के अलावा राजा उर्फ साहिर ननकव मारूफ वा अन्नि चार अग्यात लोगों पर केस दर्ज किया गया था रामकुपाल मिस्रा की निर्मम हत्या के बाद भी हत्या आरूपियों के मनसूबे बहुत ही खतरनाग थे तभी तो उन्होंने हत्या में प्रयोक्त बंदूग को लोट कर छिपाया था उसके साथ एक अन्य अबैद असलह भी रखा था ताकि जरूरत पढ़ने पर वा फिर से दहसत पहला सकें इसका प्रमार भी उन्होंने पुलिस टीम पर फायरिंग कर दे दिया पुलिस के अनुसार महराज गंज में रविवार को जो हुआ वह सुन्योजित था मुख्य आरोपी अब्दुलहमीद की चट पर पत्थर वा इंटे रखी थी कांच की बोतले भी मिली ह हत्या में सामिल मुख्य आरोपी अब्दुलहमीद वा उसके बेटों को पुलिस ने ग्रिपतार कर लिया है वहीं पुलिस पर फाइरिंग के बाद सरफराज वा तालीम घायल भी हुए इसके बाद भी रहुआ के ग्रामीड वे मरतक के पिता वे पतनी संतुष्ट नहीं है पिता कैलास नात वो पतनी रोली का कहना है कि पुलिस की कारवाई से खुसी तो मिली है लेकिन पूरी संतुष्टी नहीं मिली है बेटे के हत्या करने वाले का पूरा एंकाउंटर होना चाहिए था है जितनी गोली हम बने लागे जितना मने अंहां प्रहिश्टी हटाई जाए पुलिस प्रहिश्टी अपने अपने राखिश्यों है क्या कहना है कल पुलिस में दो यसा कड़ा है बाठी आरोभरी पुक जो दिए गừa यह बोली मारा प्रियुक्त बंदू के साथ एक अवायद असला भी छिपाया था जो कहीं न कहीं हत्या आरोपियों के मनसूबें दिखाता है आरोपी कहीं न कहीं घटना के बाद भी किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में थे वही कुछ ग्रामेलों का यह भी कहना है कि हत्य आरोपी मामला ठंडा होने के बाद एक बार फिर दहसत गरदी फैलाना चाहते थे फिलाल हिंसा के इलाके में पूरी तरीके से पुलिस फोर्स तैनात है और अभी भी वहाँ पर साउधानी बढ़ती जा रही है ताकि अब आगे कोई घटना ना घटित हो सके